हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका jio news में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, प्रधानमंत्री narendra modi ने विकास और रोजगार बढ़ाने के लिए दो नई कैबिनेट कमेटियों का गठन किया है। जी हाँ दोस्तों, देश में विकास की रफ्तार तेज करने और रोजगार बढ़ाने के लिए प्रधानमंत्री narendra modi ने दो बड़े फैसले लिए हैं। अर्थव्यवस्था में छाई मंदी और बढ़ती बेरोजगारी के बीच प्रधानमंत्री narendra modi ने आर्थिक विकास व निवेश और रोजगार बढ़ाने के लिए अपनी अध्यक्षता में दो नई कैबिनेट समितियों का गठन किया है। निवेश और विकास के ऊपर बनी पांच सदस्यीय कमेटी में गृह मंत्री amit shah, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन, सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी और रेल मंत्री पीयूष गोयल शामिल हैं। आपको बता दें कि एनएसएसओ आंकड़ों के अनुसार साल 2018 और 19 की आर्थिक अर्थव्यवस्था की तीसरी तिमाही में जीडीपी गिरकर के पांच दशमलव आठ फीसदी हो गई थी और यही नई सरकार के चिंता का सबसे बड़ा कारण है। पिछले वित्त वर्ष में सकल घरेलू उत्पाद का अनुमान सात दशमलव दो प्रतिशत के लक्ष्य के मुकाबले छह दशमलव आठ प्रतिशत अंक का था। रोजगार के मोर्चे पर लोकसभा चुनाव खत्म होने से बाद सरकार ने समय-समय पर लेबर फोर्स समिति वार्षिक रिपोर्ट जुलाई 2017 और जुलाई 2018 में जारी किया था, जिसमें बेरोजगारों की दर 6.1% थी, जो 45 वर्षों में सबसे अधिक मानी जाती है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है जय श्री राम विवाद। जी हां दोस्तों, बीजेपी सांसद ने ममता बनर्जी को लेकर के किया अभद्र टिप्पणी। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की गाड़ी के सामने जय श्री राम के नारे लगाने के बाद शुरू हुआ विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। भाजपा सांसद अजय भट्ट ने कहा है कि पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी उस समय गुस्से में आ जाती है जब कोई उनके सामने जय श्री राम के नारे लगाता है। जिस तरीके से लाल कपड़े के टुकड़े को देख करके एक बैल उत्तेजित हो जाता है। जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा है कि बंगाल में लोगों ने जय श्री राम के नारे लगा करके ममता दीदी को हिला दिया है। मुझे पता नहीं है कि जय श्री राम का नाम सुनते ही उन्हें क्या हो जाता है, वह गुस्से में आ जाती है। जब कोई उनके सामने जय श्री राम बोलता है तो उन्हें याद दिलाता है कि लाल कपड़े के टुकड़े को देख करके एक बैल कैसे उत्तेजित हो जाता है। भट्टे ने कहा है कि पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को धैर्य रखना चाहिए, लोकतंत्र में हर किसी को नारे लगाने का अधिकार है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है आसिफ अली जरदारी ने इमरान खान की सरकार को हटाने का लिया संकल्प। जी हाँ दोस्तों, पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति आसिफ अली जरदारी ने देश के प्रधानमंत्री इमरान खान को हटाने का संकल्प जाहिर करते हुए सरकार पर देश के महंगाई और बेरोजगारी बढ़ने का आरोप लगा है। डॉन अखबार के मुताबिक उन्होंने कहा है कि यदि प्रधानमंत्री को जल्दी नहीं हटाया जाता है तो वह देश को ऐसी स्थिति में लेकर के आ जाएंगे जो हमारे लिए भी चलाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। उन्होंने एक सभा को संबोधित करते हुए कहा है कि मुझे सत्ता का भूख नहीं है, लेकिन मौजूदा सरकार को वापस भेज देना चाहिए, अन्यथा अधिकतर लोगों का जीवन दुखदायी हो जाएगा। उन्होंने कहा है कि उनकी पाकिस्तान पीपुल पार्टी ने हमेशा लोगों की सेवा की है, क्योंकि यही उसकी घोषणा पत्र है और हम लोगों के दरवाजे पर जाकर के उनकी सेवा करने में यकीन रखते हैं। उन्होंने कहा है कि ईद के तुरंत बाद हम अपनी योजनाओं की घोषणा करेंगे और यह समाप्ति की शुरुआत का संकेत होगा।
जरदारी ने कहा है कि मौजूदा सरकार ने लोगों की नौकरियां छीन ली है और महंगाई आसमान छू रहा है। उन्होंने कहा है कि बेरोजगारी और महंगाई 500% तक बढ़ गई है। मौजूदा प्रधानमंत्री को पाकिस्तान के लोगों पर जबरन थोपा गया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, इंस्टाग्राम लाया है नया फीचर, यूजर्स को होगा बड़ा फायदा। जी हां दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों, इंस्टाग्राम ने एक नया फीचर्स ऑप्स इन पेश किया है। इसमें उपभोक्ताओं को ऐप उपयोग करने में इंटरनेट डेटा की खपत कम होगी। फेसबुक की स्वामित्व वाले इंस्टाग्राम ने एक बयान में कहा है कि इस फीचर की विशेषता उन बाजारों को ध्यान में रखकर के तैयार किया गया है जहां मोबाइल इंटरनेट डाटा प्लान सीमित है या उसकी गति धीमी है। बयान में कहा गया है कि यह उपभोक्ताओं को इंस्टाग्राम पर मौजूदा उच्च गुणवत्ता वाली सामग्री को वाईफाई या मोबाइल डाटा में से किसी एक पर देखने का विकल्प कर देता है। यदि कोई उपभोक्ता वाईफाई विकल्प का चुनाव कर लेता है तो इंस्टाग्राम पर मौजूदा वीडियो और हाई रिजोल्यूशन तस्वीर खुद ही अपलोड नहीं होती है। उपभोक्ता के चयन पर ही वह फोन पर लोड होकर दिखाई देगी। हालांकि दुनिया भर के लोग सामान्य गुणवत्ता में इस सामग्री को इंस्टाग्राम पर देख सकेंगे, क्योंकि फोटो के लोड होने का समय घट जाएगा और इससे मोबाइल फोन डेटा की भी खपत कम हो जाएगी। फेसबुक इंडिया के निर्देशक और साझेदारी प्रमुख मनीष चोपड़ा ने कहा है कि डेटा बचत के लिए इस फीचर में हमें ज्यादा उम्मीद है कि लोग धीमी इंटरनेट गति वाले क्षेत्र में इंस्टाग्राम पर निर्बाधता से उपयोग कर सकेंगे। यह फीचर सप्ताह भर में एडवांस रूप में उपभोक्ताओं को दुनिया भर में उपलब्ध करा दी जाएगी। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, कांग्रेस ने उठाया सवाल, सरकार से पूछा क्यों वायुसेना के पुराने ए एन बत्तीस बेड़े को नहीं बदला गया। जी हां दोस्तों, कांग्रेस के असम के जोरहट में उड़ान भरने के बाद अरुणाचल प्रदेश में लापता हुए ए एन बत्तीस विमान पर सवार भारतीय वायुसेना के कर्मियों की सुरक्षा और कुशल क्षेम पर चिंता जताई और सरकार से सवाल किया है कि उन्होंने पुराने ए एन बत्तीस बेड़े को बदलने के लिए संसाधनों को आवंटन क्यों नहीं किया। कांग्रेस के प्रमुख प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने कहा है कि रक्षा मंत्री को यह जवाब देना चाहिए कि जब भारतीय वायुसेना के अंडमान और निकोबार द्वीप के रास्ते ए एन बत्तीस विमान को खो दिया था और इसके बाद उन्होंने क्यों कदम नहीं उठाया, इस विमान का पता नहीं चला था। उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि लापता विमान ए एन बत्तीस के क्रू सदस्यों और भारतीय वायुसेना के कर्मियों की सुरक्षा तथा कुशल क्षेम की मैं प्रार्थना करता हूं। यह जानकर के बहुत दुख हुआ कि ए एन बत्तीस के पास एसओएस सिग्नल सिस्टम थी जो पुरानी हो गई थी। उन्होंने कहा है कि सरकार को बताना चाहिए कि Bharat और यूक्रेन के 2009 के समझौते के बावजूद ए एन बत्तीस का आधुनिकीकरण क्यों नहीं पूरा किया गया। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है बॉक्स ऑफिस कलेक्शन, पहले दिन ही की इतने करोड़ की कमाई salman_khan की फिल्म। जी हाँ दोस्तों, बॉलीवुड के सुपरस्टार salman_khan की फिल्म Bharat 5 जून को रिलीज हो गई है। salman_khan के फैंस इस दिन को लेकर के काफी एक्साइटेड है। ऐसे में कहा जा रहा है कि salman_khan की अच्छी कमाई कर सकती है। आपको बता दें कि ट्रेड एनालिटिक्स सुमित कादेल के अनुसार Bharat ने सुबह शोज की अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। उन्होंने बताया कि सुबह के शोज 6 से लेकर के 70% तक भरे हुए थे। सुमित ने पहले दिन की कमाई 35 से लेकर के 40 करोड़ रुपए की कमाई का अनुमान बताया है। आपको बता दें कि तरुण आदर्श की रिपोर्ट के मुताबिक Bharat फिल्म इंडिया में सैंतालीस स्क्रीन पर रिलीज हुई और वर्ल्ड वाइड फिल्म 6000 से ज्यादा स्क्रीन पर रिलीज हो गई है। आपको बता दें कि Bharat साउथ कोरियाई film ode to my father पर आधारित है। Bharat फिल्म में एक ऐसे आम इंसान की कहानी को दिखाया गया है जो अपने जीवन में कई तरीके के पड़ाव को पार कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है भारतीय नौसेना की बड़ी कामयाबी, पनडुब्बी बचाव का सफल परीक्षण किया है। जी हाँ दोस्तों, भारतीय नौसेना के डीप सबमरीन रेस्क्यू व्हील डीएसआरवी का परीक्षण किया है और पानी के अंदर ही कर्मियों को पनडुब्बी में स्थानांतरित कर दिया है। डीएसआरवी और किलो दर्जनों की पनडुब्बी आईएनएस सिंधुराज के बीच सजीव अंतर्संबंध परीक्षण 2 जून को पूर्वी तट पर हुआ है। इस दौरान आईएनएस सिंधुराज संकटग्रस्त जहाज की तरह पीछे चला गया था। पानी के अंदर ही सिंधुराज से कर्मियों के डीएसआरवी में लाया गया और उसे सुरक्षित जमीन पर लाया गया है। भारतीय नौसेना ने महासागर की गहराई में कर्मियों का स्थानांतरित करने की नई क्षमता हासिल की है। इसमें पनडुब्बी संबंधित आपातकाल से निपटने की सहायता मिलेगी। नौसेना के कहा है कि पूरी प्रक्रिया भारतीय सदस्यों में ही की है और इसे प्रशिक्षण चरण को पूर्वी तट पर पूरा किया गया है। पनडुब्बी में जिस हेचों का दोनों यानों पर अंतर्संबंध किया गया है उसे भारतीय नौसेना पनडुब्बी डिजाइन प्रणाली किया गया था। यह एक नई क्षमता है जिसे भारतीय नौसेना ने हाल ही में अधिकृत किया है। इसका उद्देश्य खुद को हिंद महासागर क्षेत्र में प्रमुख पनडुब्बी रक्षक में शामिल करने का है। भारतीय नौसेना ने अपने पहले डीएसआरवी को 2018 में शामिल किया था। डीएसआरवी समुद्र तल से पनडुब्बी से मिलती है, जिसके बाद में पनडुब्बी कर्मियों को स्थानांतरित करने के लिए हेच खोलती है। नौसेना ने यह प्रणाली को ऐतिहासिक बताया है, जिसके बाद भारतीय नौसेना हिंद महासागर क्षेत्र आईओआर में पनडुब्बी रक्षा के लिए उभरेगी। नौसेना की पनडुब्बी के साथ यह दुर्घटना हो चुकी है। इसमें अगस्त 2013 में सिंधु रक्ष की दुर्घटना हो गई थी, जिसमें विस्फोट के बाद 17 कर्मियों की मौत हो गई थी। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, जिस स्थान से हाफिज सईद Bharat के लिए उगलता था जहर, वहां उसे नहीं पढ़ने दिया नमाज। जी हाँ दोस्तों, मुंबई हमले के सरगना और जमात उद दावा के प्रमुख हाफिज सईद को कई वर्षों से पहली बार सरकार ने कद्दाफी स्टेडियम में ईद की नमाज का नेतृत्व नहीं करने दिया है। हालांकि यह उसका पसंदीदा स्थान है। इसके बाद सईद ने यहां अपने जौहर कस्बा स्थित आवास के पास एक स्थानीय मस्जिद में नमाज अदा किया। उसके संगठन जेयूडी को संयुक्त राष्ट्र ने आतंकवादी संगठन घोषित कर रखा है। उसके एक अधिकारी ने बताया है कि जेयूडी प्रमुख सईद कद्दाफी स्टेडियम में नमाज का नेतृत्व करना चाहता था, लेकिन उसे एक दिन पहले ही पंजाब सरकार ने एक अधिकारी को ऐसा नहीं करने को कहा था। आपको बता दें कि यदि वह अपनी योजना पर आगे बढ़ता था तो सरकार उसे गिरफ्तार कर सकती थी। उसने बताया है कि सरकार के नेतृत्व के बाद सईद के पास कोई और दूसरा विकल्प नहीं था और उसे कद्दाफी स्टेडियम में नमाज का नेतृत्व करने की योजना रद्द करनी पड़ी। गौरतलब है कि सईद पर स्टेडियम के कई वर्षों से ईद और बकरीद के नमाज अदा करने का नेतृत्व है। आपको बता दें कि सरकार उसे पुख्ता सुरक्षा की मुहैया कराती है। अतीत में सईद के सिर्फ नमाज का नेतृत्व करता था, बल्कि वह इस तरीके के धार्मिक उत्सव पर इकट्ठा भारी भीड़ के सक्षम खासतौर पर कश्मीर के बारे में अपने विचार भी प्रकट करता था। मुंबई हमले के बाद हाफिज सईद को 10 दिसंबर 2008 को संयुक्त राष्ट्र ने प्रतिबंध कर दिया था। इस हमले में एक सौ छियासठ लोग मारे गए थे। समझा जाता है कि जेयूडी लश्कर ए तैयबा का मुखौटा संगठन है जो मुंबई हमले को अंजाम देने के लिए जिम्मेदार है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, फ्रांस Bharat की वायुसेना का सबसे बड़ा युद्धाभ्यास जुलाई में रफाल उड़ाएंगे एयरफोर्स के पायलट। जी हां दोस्तों, भारतीय वायुसेना अगले महीने साल के सबसे बड़े युद्धाभ्यास में उतरेगी। इससे Bharat और फ्रांस के लिए वायुसेना आसमानी युद्ध में अपनी महारत को आजमाएगी। इस युद्धाभ्यास की खास बात यह होगी कि इस साझा युद्धाभ्यास में भारतीय वायुसेना के अजेय माने जाने वाले सुखोई थर्टी लड़ाकू विमान का दमखम फ्रांसीसी वायुसेना का रफाल फाइटर के साथ आजमाया जाएगा। भारतीय वायुसेना के लिए यह सबसे अहम मौका होगा जब उसे अपने मौजूदा हथियार और भविष्य के हथियार दोनों के साथ परखने का मौका मिलेगा। फ्रांस और Bharat ने साल उन्नीस सौ अंठानवे में रणनीतिक समझौते के तौर पर हस्ताक्षर किए थे और तब से दोनों देशों की सेना साझा युद्धाभ्यास करती है। जुलाई के पहले सप्ताह में शुरू होने वाला गरुड़ छह युद्धाभ्यास दो हफ्ते तक चलेगा। इसके लिए भारतीय वायुसेना लगभग 10 सुखोई 30 फाइटर जेट्स के अलावा हवा में ही विमान में ईंधन भरने वाला टैंक I L अठहत्तर और I L छिहत्तर अवाक्स को लेकर के जा रही है। इस अभ्यास में वायुसेना के 150 से ज्यादा अधिकारी शामिल होंगे। गरुड़ युद्धाभ्यास की शुरुआत 2003 में ग्वालियर एयरबेस से हुई थी और इसके बाद कई बार ये अभ्यास Bharat और फ्रांस के बीच हो चुका है। आखिरी बार ये युद्धाभ्यास Bharat के जोधपुर एयरबेस में 2014 में हुआ था। इस अभ्यास में भारतीय वायुसेना को दुनिया की बेहतर वायुसेना मानी जाने वाली फ्रांस की वायुसेना के काम करने के ढंग और उपकरणों से सीखने का मौका मिलता है।